अब मेरे पीछे आप लोग ये ग्रीन स्क्रीन देख रहे हैं, खत्म हो गया, लेकिन CCTV में यह एक नया भूत बनकर आया है और यह खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। जी हाँ, आईपी कैमरे की दुनिया में यह एक नई परेशानी नई तरीके से मार्केट में आया है। हालांकि मैंने इस तरह की परेशानियों को कभी भी फेस नहीं किया है, लेकिन जितने भी, अ, बाहर में है, इंडिया के बाहर, उनको काफ़ी ज़्यादा ऐसी समस्या देखने को मिल रही है। और कुछ कमेंट इंडिया में भी आ रहे हैं मुझे, जहां पर मुझसे सॉल्यूशन मांगा जा रहा है कि इसका सॉल्यूशन क्या। तो मैंने काफ़ी रिसर्च किया, मैंने कंपनी से बात की, काफ़ी कुछ किया और मैंने कुछ सॉल्यूशन को निकाला है। जो सॉल्यूशन है अब वो मैं आपको आज बताने वाला हूं। तो आज का टॉपिक है ग्रीन स्क्रीन का जो प्रॉब्लम है आपके आईपी कैमरे में, उसे दूर कैसे करते हैं आसानी से, सिंपल चीज है और उसका कारण भी मैं बताऊंगा आखिर ऐसा क्यों होता है। शुरू करते हैं इस वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जरूर अगर आपने नहीं किया है तो। काफी इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं लाता हूं और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, सबसे पहले इस प्रॉब्लम की जड़ को समझते हैं। मैं आपको बताता हूं, जैसे क्यू सीरीज का एक NVR है, उस NVR में एट एम पी के कैमरे सपोर्ट करते हैं, अप टू फोर के तक सपोर्ट करता है, बट एक कैमरा सपोर्ट करता है एट एम पी का, बाकी वो एट एम पी में नहीं काम करता, Resolution कम हो जाता है, लाइट मोड में चला जाता है। तो वैसे केसेस में अगर आप चाहेंगे कि तीन या चार कैमरे एट एम पी के आपने लगाया, यानी कि आपका NVR सपोर्ट ही नहीं करता उतने Resolution को, उतने कैमरे को, और आपने लगा लिया, ऐसे केसेस में क्या होगा, कभी लाइव व्यू आपको सही दिखेगी, कभी ग्रीन स्क्रीन दिखेगी, कभी हाफ स्क्रीन दिखेगी, कभी नो वीडियो आएगा, कभी आप जब प्लेबैक देखेंगे तो वो नहीं दिखेगा। ऐसे अलग-अलग तरह की समस्या देखने को आएगी। तो इसका कारण ये है, सॉल्यूशन इसका सिंपल है कि पहला, अगर आपने एट एम पी का एक कैमरा सपोर्ट कर रहा है या फिर आपका फोर एम पी का एक कैमरा सपोर्ट कर रहा है आपके NVR में, तो आपने जो Resolution सेट किया है आपको फोर एम पी या फिर एट एम पी जो भी कैमरा है आपका, उसको कम करना होगा, Resolution कम करना होगा, कम करके फिर आपका वो NVR चला पाएगा। अदरवाइज एक सॉल्यूशन है, NVR कंपेटेबल परचेज कीजिए, वैसे NVR को यूज कीजिए जो उस तरह के कैमरे को चला सके अपने अंदर। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब ये जो दूसरा सॉल्यूशन है, ये आपको हो सकता है पता हो और जाहिर सी बात है पता होगा ही, लेकिन मुझे बताना बहुत जरूरी है, वह है कि अगर आपका NVR और आपका कैमरा दोनों कंपेटेबल हैं, जो सिस्टम है security सिस्टम का उसे आप फॉलो कर रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर मात्र एक तरीका फर्मवेयर अपग्रेड करने का। फर्मवेयर अपग्रेड करिए, वहां से प्रॉब्लम आपको दिख रही है। अब फर्मवेयर भी अपग्रेड किया आपने, सारे चीजों को किया, फिर भी ऐसी दिक्कतें आ रही हैं, तो एकमात्र सॉल्यूशन जो मैंने काफी चीजें जो है अनस्टेबल वाला मेरा वीडियो देखिएगा, जिस पर मैंने आपको बताया था जो नेटवर्क अनस्टेबल होता है उसमें मैंने बताया था, उस तरीके को भी फॉलो कीजिएगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा या फिर आई बटन में मैं जरूर देता हूं, वहां मैं दे दूंगा।
इसके अलावा आपको क्या करना है, NVR के इंक्रिप्शन में जाना है, यानी कि नेटवर्क ऑप्शन पे जाइए, नेटवर्क से प्लेटफॉर्म एक्सेस पर, वहां से इंक्रिप्शन में जाइए और इंक्रिप्शन को डिसेबल कीजिए। इनेबल इंक्रिप्शन जो है उसे डिसेबल कीजिए। उसके कारण काफी समस्या देखने को मिल रही है ग्रीन स्क्रीन से रिलेटेड। उसे आप डिसेबल करेंगे, उसके बाद आप रिफ्रेश स्टार्ट कीजिए, आपका काम हो जाएगा, ग्रीन स्क्रीन की समस्या दूर हो जाएगी। उम्मीद करता हूं कि ऐसी समस्या आपको कभी भी ना आए और इस तरह की समस्या का सामना करना ना पड़े। अगर करना पड़ रहा है तो ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, वीडियो को लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।